शाड़ी की पट्टियों से चोटी बना लेंगे इसकी लंबाई 6 मीटर है और स्ट्वेटर बनाने वाला उन ले लेंगे इस उन को चार बार लपेट लेंगे चार बार लपेटने के बाद एक तरफ यहां पर नोर्स लगा लेंगे और इसके दूसरे तरफ सेप्टी पिन लग लगाने के बाद यहां पर हम चोटी में इस तरह से करके एक नोट्स लगाएंगे अब इस तरह से फंदे बनाएंगे आप लोग वीडियो को इसकी इप मत करना नहीं तो समझ में नहीं आएगा इस तरह से हम बार फंदे बनाएंगे फंदे बनाने के बाद इसको एक रिंग बना लेंगे फिर यहां पर हम फंदे बनाएंगे दोनों चोटी को एक में करके इस तरह से दो फंदे बनाएंगे अब यहां पर हम फिर जो फंदे है उसमें दो फंदे बनाएंगे इस तरह से इसके बगल वाले फंदे में भी दो फंदे बनाएंगे इस तरह से हर फंदे में दो दो फंदे बनाते हुए ये लाइन तयार करेंगे अब इस लाइन में जो खाली जगह है वहाँ पर फंदे बनाएंगे फंदे में फंदे नहीं बनाएंगे जो खाली जगह है वहाँ पर फंदे बनाएंगे फिर इसके बगल वाले जगह पर इस तरह से दो दो फंदे बनाते हुए ये लाइन तयार करेंगे कभ यहां पर प्रय पकलर कां़ ले लेंगे और इस तरह से है इस यहां पर बनाएंगे इस तरह से isको जोडलेंगे में इस तरह से हम फंद इस तरह से बनाने है कि छोटी ना दीखे एक फंदे में दो फंदे तीन फंदे बनाते हुए ताकि चोटी ना दीखे इस तरह से एक लाइन बनाएंगे देखिए आपनों एक लाइन बन गया है अब इसके बाद हम रेड़ वाले उनसे दो फंदे बनाएंगे इसके बाद फिर हम एक फंदे छोड़ कर फिर दूसरे वाले फंदे में फिर दो फंदे बनाएंगे इस तरह से आपको जितना बड़ा बनाना हो आप बना सकते हैं अगर फंदे दूर लगे तो बीज बीज में फंदे बढ़ाते हुए आपको जितना बड़ा बनाना हो आप इसी प्रकार बड़ा बना सकते हैं कैसा लगा हमें कॉमेंट करके बताएं वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें